मैं गांधी जी का बहुत बड़ा आलोचक रहा हूँ और अभी भी हूँ, लेकिन मैंने सोचा कि आलोचना करने से पहले उन, उनको पढ़ लिया जाए, उनके बारे में जान लिया जाए। तो मैंने एक बुक उनकी ली, सत्य के साथ मेरे प्रयोग, माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ। तो उस बुक में मैंने जब मैंने पूरी बुक स्टार्ट से लेकर एंड तक पढ़ी, तब मुझे लगा कि नहीं, बंदे में कुछ बात है। हालांकि अभी भी आलोचना करता हूँ, लेकिन बहुत सारी चीज़ें मैंने पॉइंट आउट की जो उनसे हम सीख सकते हैं। उसमें से पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको भी मज़ेदार लगेगी कि वो व्यक्ति अपनी पर्सनल लाइफ को भी कितनी ऑनेस्टली लिख रहा है। तेरह चौदह साल की जब उम्र में उनकी शादी हो जाती है तो वो कहते हैं कि जब मैं स्कूल जाता था तो मुझे अपनी वाइफ के साथ जो रातें मैंने गुजारी थी उनकी मुझे याद आती थी क्लास में बैठे बैठे। सोचो वो कितने विषयासक्त थे सेक्सुअल लाइफ के बारे में, मतलब कितनी ऑनेस्टी लिख रहे हैं। पेज नंबर ट्वेंटी फोर कितनी ऑनेस्टी से लिखते हैं वो। मुझे कह लेने दीजिए कि मैं अपनी पत्नी के प्रति विषयासक्त था, स्कूल में भी उसके ख्याल आते रहते थे। गांधी जी मतलब इतने ट्रुथफुली हैं कि वो उसको लिख रहे हैं। ये आपके ऊपर छोड़ रहे हैं कि आप किस तरह से उनको जज करते हैं। या तो आप उनकी ऑनेस्टी को देख सकते हैं या फिर आप ये देख सकते हैं कि आ, कितना विषयासक्त व्यक्ति था। आप सोचिए उनकी तेरह चौदह साल की उम्र, ग्यारह बारह तेरह चौदह ऐसी इतनी छोटी सी उम्र में उनकी शादी हो जाती है, उनके रिलेशन बने होंगे अपनी वाइफ के साथ। वो फिर भी वो एक मैच्योर एज में बुक लिखी उन्होंने और फिर भी वो बता रहे हैं कि ऐसी ऐसी दिक्कत मेरे साथ हुई थी। तो उनके सत्य के साथ प्रयोग हैं, हर चीज़ है उसमें ट्रुथ के बारे में बता रहे हैं। तो मेरे ख्याल से आप आलोचक हो या न, कोई भी इंसान हो, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आपको एक बार ज़रूर पढ़ना चाहिए इस बुक को। अगर आप पढ़ें तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं कि आपको कैसी लगी। हो सकता है आपको अच्छी लगी हो, जो भी जो जैसा भी आपका रिव्यू हो, मैं उसको बिल्कुल भी नहीं कह रहा, जैसा भी आपका रिव्यू हो प्लीज़ मुझे रिव्यू ज़रूर देना। Okay, thank you.